दुरुब भिलाई में संचालित नीजी स्कूलों पर नकेलिकस ने और ये स्कूलों के आउडिट रिपोर्ट जात को जाने की मांग को लेकर पालक संग ने जिला सिक्षा अविकारी को ग्यापा सौपा था। जिसमें काफी समय बीज जाने पर आपरोश पालक संग के प्रदिश अध्यक्ष नजरुल खान ने डियों से मुलाकार कर 15 दिन में कारवाई की मांग की नहीं तो उसड़क पर उतर कर प्रदर्शन करने की बाग कही। दुरुग भिलाई में नीजी स्कूलों की मनमानी और शिक्षा की आड में चलाए जा रहे है वियापार को लेकर पालक संग के प्रदिश अध्यक्ष नजरुल खान ने दुरुग भिलाई में स्थिध नौ नीजी स्कूलों की औरडिट रिपोर्ट की जाज ही मांग की। वहें इस मामली में जाज की लेट लटीफी से नाराज पालक संक्य अध्यक्ष ने पुनह जिला सिक्षा अधिकारी अर्विन मिश्रा से मुलाकात किया और अब तक हो रही गड़बढ़ियों के बारें बताया। साथी 15 दिन में कारवाई नहीं होने पर सड़क पर उतार आकर प्रदर्शन करने की बाते कही। परयाद होती है और एक स्कूल की जाच करने में आपको मैकसिमम दो दिन लगेगा ज्यादा एक दिन आपको बताना चाहेंगे कि विद्या अले विद्या का मंदिर होता है जहां सिक्षा का प्रसाद परोसा जाता है ताकि समाज और रास्ट का नव निर्मान कर रास्ट आती है जब यही विद्या के मंदिरों में शिक्षा के प्रसाद का मोटी रकम पालकों से लिया जाए हम बात कर रहे हैं दुरूब भिलाई शहर में संचालित ऐसे बड़े-बड़े प्राइविट स्कूलों की जो शिक्षा की अधिकार अधिनियम को दर्किनार कर पालकों स सिक्षा अधिकारी अर्विन मिश्रा से नौ प्राइवेट स्कूलों में जाच की मांगी और उचित कारवाई किये जाने को लेकर नजरुल खान ने बताया कि जाच अधिकारी स्कूल संचालकों के साथ होटल में बैट कर जाच रिपोर्ट तयार कर जिला सिक्षा अधिकारी क के सम्मत में कि हमको शिकायत प्राफ्टी उसके जाच जारी है चानलों के सभी बनाई रही है और वो सभी स्कूलों में जाते हैं जो शिकायत है उन बिंदों में जाच कर रहे हैं विभाद तवारा किसी प्रकार की नपयवाई या धिलाई ने की जारी है यहां पर चुकि न कि लिए पालख संग का डेलिगेशन आया था जिला सिक्षा अधिकारी के पास में कि जो नोगी शिकायत की गई है कि यह लाब कमा रहे हैं करोडों रुपए वसूल रहे हैं पालखों से प्राफिट के तोर पे इंपर क्या कारवाई हुई तो उन्होंने बताया कि जाज चल र मानी फीस वसूली कर रहे हैं उनके खिलाब कड़ी से कड़ी कारवाई किया जाए और मैं बार बार प्रसासन से मांग करता हूं राज्य सासन से भी अपील करता हूं कि या तो सिक्षा को धंदा गोसित किया जाए क्योंकि यह सिक्षा मापिया खुले आम सिक्षा के अधिका अदिनियम का उलंगन कर रहे हैं यानि कि कानून है तो पालन होगा और पालन करवाने के लिए अगर पालक्संकोश सब्णक पे आने की जरुत पड़ी तो हम सब्णक पर भी आएंगे लेकिन अभी हमारा प्रसासन पर और कानून विवस्ता पर पूरा फरोसा है इसलिए हमारे द्वारा क्या बोलते हैं शिकायत की जा रही है और जाज की मांग की जा रही है और सिक्षा विवाग और सिक्षा अदिकारी ने ये कहा है कि जाज भी होगी और इसकूल जो लाब कमा रहे हैं उनक उत्लग